चलिए दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं MS WORD 2019 और अभी तक हमने देखिए व्यू टैब के पहले देखिए होम टैब है, insert tab, design tab, layout tab, reference tab, mailing और रिव्यू, इन सभी टैब के बारे में हमने कंप्लीट डिटेल में सभी ऑप्शन को कंप्लीट में कवर किया है। देखिए यहाँ से सारे ऑप्शन हमने कवर किए हैं एक एक करके, ठीक है। अब बचा हमारा व्यू टैब। तो व्यू टैब में हमको क्या देखने मिलेगा, यानी कि जो भी चीज़ें MS WORD में जो भी कंटेंट है या MS WORD में जो डॉक्यूमेंट विंडो है उसको दिखाना कैसे है, कितने परसेंट में दिखाना है, उसमें जो भी कंटेंट है उसको दिखाना है या छिपाना है, किस प्रकार दिखाना है, ये सारी चीज़ें हमको देखने को मिलती है व्यू टैब में। तो व्यू टैब में हम उन्हीं चीज़ों को पढ़ेंगे जो MS WORD में जो है डिस्प्ले से रिलेटेड यहाँ देखने को मिलेगी। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं, देखिए व्यू टैब में आप जब जाओगे तो व्यू टैब में आपको देखने को मिलेगा, देखिए विभिन्न प्रकार के ग्रुप देखने को मिलेंगे। जैसे पहला ग्रुप है व्यू। तो अगर आपसे पूछा जाता है MS WORD में कितने व्यू होते हैं तो मुख्य रूप से देखें तीन व्यू होते हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है प्रिंट लेआउट। परंतु दो व्यू और देखने को मिल रहा है जिनका नाम है देखिए आउटलाइन व्यू और एक मिल रहा है ड्राफ्ट व्यू, ठीक है। ड्राफ्ट व्यू को नॉर्मल व्यू भी बोला जाता है। जैसे कि अगर पुराने वर्जन की बात करें तो वहाँ पे आपको ड्राफ्ट व्यू नॉर्मल व्यू के नाम से जाना जाता था, परंतु अभी वो ड्राफ्ट के नाम से आ गया। और आउटलाइन व्यू में जो होता है हेडिंग लेबल सारी चीज़ें देखने को मिलती है। वेब लेआउट की बात करें तो ये इंटरनेट में किस प्रकार दिखता है आपका डॉक्यूमेंट उसको दिखाने का काम करता है। रीड लेआउट में जो होता है रीड मोड में, रीड मोड में जो भी डॉक्यूमेंट है उसको रीडिंग मोड में ओपन किया जाता है। परंतु आपका सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाने वाला जो व्यू है जिसका नाम है प्रिंट लेआउट। तो प्रिंट लेआउट में अभी वर्तमान में जो देख पा रहा है, जैसे मान लीजिए अगर मैं कोई टेक्स्ट लिख देता हूँ, ठीक है, तो ये जो टेक्स्ट है वो किस प्रकार प्रिंट में दिखेगा उसका देखने का काम होता है प्रिंट लेआउट का। तो चलिए ये पहले में देखने को मिला व्यू, दूसरे में पेज मूवमेंट। अब ये देखिए नया जो ग्रुप है जो देखने को मिलता है, पुराने वर्जन में नहीं है ये, तो पेज मूवमेंट है, इसको भी देखेंगे। शो, शो के अंतर्गत शो या हाइड से रिलेटेड ऑप्शन है। फिर जूम में जूम से रिलेटेड ऑप्शन है। उसके बाद देखिए यहाँ पे विंडो में विंडो से रिलेटेड ऑप्शन है कि न्यू विंडो बनाना, अरेंज ऑल करना, सिंक्रोनस स्क्रॉलिंग वगैरह, स्विच विंडो है। उसके बाद देखिए मैक्रो है और प्रॉपर्टीज़ है। तो ये सारी चीज़ें हमको देखने को मिलती है व्यू टैब में, ठीक है। व्यू टैब से रिलेटेड नीचे आपको देखिए स्टेटस बार में देखिए, ये तो हमने देख लिए थे कि पेज की संख्या, वर्ड काउंट के अंतर्गत वर्ड की संख्या, एक जो लैंग्वेज है वो आपको कहाँ देखने को मिलती है, एक्सेसिबिलिटी और लैंग्वेज आपको रिव्यू में देखने को मिलता है। देखिए एक्सेसिबिलिटी और लैंग्वेज दोनों देखने को मिल रहा है, वो यहाँ पे है। देखिए चाहे तो आप यहाँ से लैंग्वेज को चेंज कर सकते हो और एक्सेसिबिलिटी को भी, ठीक है। तो ये दोनों ऑप्शन आप यहाँ देख सकते हैं। दूसरी चीज़, जब यहाँ आप जाओगे तो मुख्य रूप से तीन व्यू आपको देखने को मिलेंगे MS WORD के। देखिए यहाँ रीड मोड, उसके बाद प्रिंट लेआउट और वेब लेआउट, ये तीन व्यू है। उसके साइड में ही आपको Zoom Option देखने को मिलेंगे। जूम माइनस ऑप्शन है, देखिए यहाँ पे, देखिए आगे जो है प्लस है और ये जो है माइनस। अगर आप इसको माइनस करते हैं देखिए जूम आउट होता है और आप प्लस करते हो तो जूम इन होता है।
नॉर्मल जो होता है हंड्रेड परसेंट होता है और मैक्सिमम आप जाओगे तो मैक्सिमम आपको देखने मिलेगा फाइव हंड्रेड परसेंट, ठीक है। यहाँ MS WORD में आपको ध्यान रखना है फाइव हंड्रेड परसेंट यहाँ पे जूम लेवल देखने को मिलता है, ठीक है। और मिनिमम आपको टेन परसेंट देखने को मिलता है, नॉर्मल हंड्रेड परसेंट कर दीजिए। अब इस प्रकार मैं इसमें टेक्स्ट जो है कंटेंट बढ़ा देता हूँ, यानी कि अभी मेरे पास में पेज की संख्या एक से अधिक हो गई है, यानी कि टोटल मिलाकर सेवन हो गई है, ठीक है। तो यदि मैं इसको कम करता हूँ तो देखिए यहाँ पे आपको देखने मिल रहा है, देखिए ये क्या देखने मिल रहा है, पेज पेज देखने मिल रहा है थंबनेल्स व्यू में, ठीक है। अगर थोड़े बड़े करते हैं, देखिए ये देखिए इस प्रकार से आप देख सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं View Tab की। तो View Tab में हम एक एक करके सभी ग्रुप के अंतर्गत जो सभी कमांड है उनको एक एक करके देख लेते हैं प्रैक्टिस करके। तो सबसे पहला जो ग्रुप है View Tab के अंतर्गत जिसका नाम है व्यू, जिसमें टोटल मिलाकर हमको पांच व्यू देखने को मिलते हैं, पर मुख्य रूप से हमारे जो है तीन व्यू होते हैं। तो देखिए पहला जो है रीड मोड। मान लो ये जो आपने डॉक्यूमेंट तैयार करे हो, इस डॉक्यूमेंट को आपको पढ़ना है, यानी कि पढ़ने के मोड में ओपन करना है, तो इसके लिए यहाँ पे होता है रीड मोड। जैसे हम इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए आपको रीडिंग में किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो, इसके लिए यहाँ पे रीड मोड है। चाहे तो आप इसको अपने सुविधा अनुसार देखिए टेक्स्ट का लेवल बड़ा कर सकते हैं, जूम, ये देखिए स्टेटस बार से, ठीक है, ये देखिए बड़ा हो रहा है। दूसरी चीज़, आपको स्क्रॉल करने की ज़रूरत नहीं है, एक बटन आ गई है। बटन किसकी आ गई है, इसके बाद जो टेक्स्ट है वो नेक्स्ट ऐसा करोगे तो देखिए इस पर नेक्स्ट जो टेक्स्ट है आ जाएगा। देखिए इस प्रकार से लास्ट तक जो है आप ऐसे पढ़ सकते हो। जितने भी पेज है आपके इस प्रकार से स्लाइड के फॉर्म में डिवाइड होगा और एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट यानी कि लास्ट पेज में आपको इस प्रकार दिखेगा। चाहे तो आप फिर से वापस प्रीवियस बटन से जा सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका रीड मोड। चलिए मैं वापस चलता हूँ वहीं पे प्रिंट लेआउट में। प्रिंट लेआउट जैसे कि मैंने बताया था, प्रिंट लेआउट का मतलब होता है कि किस प्रकार प्रिंट होकर दिखेगा हमारा डॉक्यूमेंट, उसको यहाँ पे देखने के लिए प्रिंट लेआउट व्यू होता है। हालांकि काम इसी में करा जाता है। देखिए जैसे प्रिंट, देखिए ऊपर से मार्जिन कितनी आएगी, नीचे से मार्जिन कितनी आएगी, लेफ्ट से और राइट से, चारों तरफ से मार्जिन कितनी आएगी, टेक्स्ट हमारा किस प्रकार से डिस्प्ले होगा, तो ये सारी चीज़ें हमको दिखाने का काम करता है प्रिंट लेआउट, ठीक है, ये आप समझ गया। उसके बाद वेब लेआउट। वेब लेआउट का मतलब होता है कि आपका जो डॉक्यूमेंट है, अगर आप वेब पेज में उसको मतलब वेबसाइट में उसको या इंटरनेट में डाल देते हो तो वो वेब पेज के रूप में किस प्रकार दिखेगा, उसको दिखाने का काम होता है वेब लेआउट का। चलिए क्लिक क्लिक करें। क्लिक करोगे तो देखिए फॉर्मेटिंग सभी गायब हो चुकी है और यहाँ आपका जो डॉक्यूमेंट है देखिए इधर साइड से फुल विंडो में दिख रहा है, किसी भी प्रकार का जो है आ, प्रिंट जैसा मतलब जो माहौल है यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा है। तो वेब पेज में जैसे दिखेगा उसको देखने के लिए यहाँ पे वेब लेआउट होता है। चलिए प्रिंट लेआउट में वापस चलते हैं। आप जब भी काम करें तो प्रिंट लेआउट में ही काम करना है। फिर है आउटलाइन व्यू। तो आउटलाइन व्यू आपको देखने को मिलता है। आउटलाइन व्यू में अभी आपको किसी प्रकार की आउटलाइन देखने को नहीं मिलेगी। मान लो यहाँ पे मैं एक उदाहरण बताता हूँ। चलिए यहाँ मैं ये देखिए यहाँ पे एस एस डब्ल्यू एजुकेशन इस प्रकार लिख देते हैं, ठीक है, और यहाँ पे लिख देते हैं ट्यूटोरियल्स, मतलब जो है या फिर हम लिख देते हैं कोर्सेज लिख देते हैं, ठीक है। जैसे अब कोर्सेज के अंतर्गत क्या क्या हो सकते हैं, कंप्यूटर बेसिक हो सकता है, ठीक है, कंप्यूटर बेसिक। उसके बाद जो है क्या हो सकता है, MS OFFICE हो सकता है, ठीक है। फिर और क्या हो सकता है, एडोब फोटोशॉप, या फिर हम बात कर लें डीटीपी की, डीटीपी हो सकता है, प्रोग्रामिंग हो सकता है, ठीक है। अब ये तो हो गया हमारे क्या, जैसे ये हो गया हमारा मेन हेडिंग। तो मेन हेडिंग के लिए हम होम टैब में आपको पता है स्टाइल बताया था, मेन हेडिंग को मेन हेडिंग से दर्शा दिए। ये हो गई सब हेडिंग मतलब हेडिंग टू, और ये सभी चीज़ हो गई हमारी हेडिंग थ्री हो गई। उसके बाद कंप्यूटर बेसिक के अंतर्गत हम क्या देखने वाले हैं, जैसे हम देखते हैं हार्डवेयर के बारे में, ठीक है, हाँ हार्डवेयर। उसके बाद हम देखते हैं सॉफ्टवेयर, ठीक है। इसके अलावा हम देखते हैं प्रोग्रामिंग के बारे में बेसिक रूप से, ठीक है। अब ये तीनों चीज़ें जो है वो तीनों चीज़ें आपकी कैसी हो गई, हेडिंग फोर हो गई। तो देखिए यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, अगर मैं हेडिंग वन भी बना रहा हूँ तो वो उसी अलाइन में दिख रहे हैं, हेडिंग टू भी उसी अलाइन में, थ्री भी उसी अलाइन में। तो ये क्या है, मतलब इस प्रकार से हम इसको समझ नहीं पा रहे कि इसका लेवल क्या है, हेडिंग लेवल क्या है या फिर आउटलाइन लेवल क्या है। तो इस प्रकार की चीज़ को दिखाने के लिए यहाँ पे होता है व्यू, और व्यू में जाओगे आप तो आउटलाइन। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आप ध्यान से देखिए, चाहे तो आप इसके अंतर्गत टेक्स्ट भी रख सकते हैं। जैसे हार्डवेयर के अंतर्गत कोई टेक्स्ट रखना है तो नॉर्मली अगर मान लो मैं ये टेक्स्ट को कॉपी करता हूँ, इसको मैं कॉपी कर देता हूँ, ये देखिए, और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। अभी आप देखोगे तो देखिए यहाँ ध्यान से देखिए आप, ये जो है टेक्स्ट है। अगर मैं इसको देखिए इस प्रकार से, ये देखिए, अगर चलिए इसको बाहर चलते हैं और इसको क्लोज़ कर देते हैं। अब देखिए यहाँ आपको नॉर्मल दिख रहा है, परंतु अगर मैं फिर से व्यू में जाऊँ और आउटलाइन व्यू करूँ तो यहाँ देखिए मुझे हार्डवेयर के अंतर्गत क्या दिख रहा है, ये टेक्स्ट दिख रहा है। इसी प्रकार देखिए यहाँ पे आपको एक जो है आपको एक टैब खुल गई है जिसका नाम है आउटलाइनिंग। तो आउटलाइनिंग में देखिए इसको हम जो है देखिए बॉडी लेवल घटा दिए, या फिर आप जो है डायरेक्टली इसको बॉडी टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसकी हेडिंग लेवल फोर है, इसकी हेडिंग लेवल घटा सकते हैं या बढ़ा सकते हैं आप, चाहे तो आप जो है इसको और घटा सकते हैं या तो आप जो है और बढ़ा सकते हैं, यानी कि देखिए प्रमोट करना और डिमोट करना, दोनों ऑप्शन दिए। इसके अलावा इसको डायरेक्टली फर्स्ट लेवल पे पहुंचा सकते हैं, जैसे S S W education heading level one पे लिखा है तो हार्डवेयर भी आपका हेडिंग लेवल वन पे आ गया है। अब इसको आप जो है और इस प्रकार घटा सकते हैं। मान लो ये टेक्स्ट नीचे वाले का है, मतलब हमने ऊपर लाकर रख दी है और ये टेक्स्ट किसका है, सॉफ्टवेयर का, तो इसको आप सेलेक्ट करो और देखिए यहाँ नीचे दिया है, ये देखिए कहाँ आ गया सॉफ्टवेयर में। यदि हम इसको ऊपर ले जाना चाहें तो ऊपर ले जा सकते हैं, चाहे तो इस प्रोग्रामिंग को भी आप नीचे ला सकते हो, ठीक है। ये देखिए इस प्रकार से जिस पर कर्सर रखे वो ऊपर नीचे इस प्रकार हो सकता है, ठीक है। ये देखिए जैसे मैं इस पे जाऊँ और इसको माइनस करूँ, देखिए आप हार्डवेयर के अंतर्गत की डिटेल कहाँ चली गई है, गायब हो चुकी है। फिर से अगर मैं प्लस दबाऊँ, अच्छा कंप्यूटर बेसिक के अंतर्गत अगर मैं माइनस दबाता हूँ तो देखिए कंप्यूटर बेसिक, फिर एक बार माइनस दबाए देखिए अब गायब हो चुका। इसके बाद प्लस दबाए तो देखिए एक्सपेंड हो रहा है। तो प्लस और माइनस एक्सपेंड और कोलैप्स के लिए होता है, ठीक है। और ये होता है प्रमोट और डिमोट के लिए। चाहे तो आप डायरेक्ट हेडिंग लेवल वन से लेकर नाइन तक दे सकते हैं, या तो फिर डायरेक्टली बॉडी टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। चलिए ये चीज़ें हमारी काम की थी यहाँ पे आउटलाइन के अंतर्गत, इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। तो आउटलाइन लेवल होता क्या है वो आपको समझ में आ गया। जो भी चीज़ आप हेडिंग में दर्शाते हो उसको डिस्प्ले किस प्रकार कराना उसको दिखाने का काम होता है आउटलाइन का, ठीक है। ड्राफ्ट मतलब होता है नॉर्मल व्यू। जैसे आप नॉर्मल व्यू पर क्लिक करोगे तो रूलर आपकी गायब हो चुकी है एक ठो। और इसके अलावा देखिए आपको अव्यवस्थित टाइप से विंडो दिख रही है। तो ये जो होता है पेज की संख्या भी देखिए, पेज आपको यहाँ पे एक डिवाइड होता हुआ नज़र नहीं आएगा कि हम पेज वन से पेज टू में जा रहा है। तो ये हो गया हमारा व्यू। कितने व्यू है हमारे पास? टोटल पाँच व्यू है, पर यहाँ स्टेटस बार में ओनली तीन व्यू आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आप समझ सकते हैं। चलिए मैं वापस कहाँ चलता हूँ, प्रिंट लेआउट में। तो प्रिंट लेआउट व्यू हमारा जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आपको इसी में काम करना है। ये हम चले प्रिंट लेआउट में कि प्रिंट कैसा आएगा वो दिख गया हमको। उसके अलावा नेक्स्ट आप देखोगे तो पेज का मूवमेंट दिख रहा है। पेज का मूवमेंट जो है वर्टिकल चाहिए या हॉरिजॉन्टल चाहिए। देखिए अभी जो है आपका वर्टिकल पेज मूवमेंट हो रहा है। और अगर हम देखिए, ये देखिए <clears throat> आप देखिए ये क्या हो रहा है, यहाँ पे बुक हो रही ना, बुक जैसे देखिए ये पेज है, ये वाला पेज है, ये पेज के बाद ये वाला पेज कैसे आ रहा है। देखिए अगर मैं माउस से, अच्छा इसकी सहायता देखिए स्क्रॉल आपको एक ही दिख रही है, एक स्क्रॉल गायब हो चुकी है वर्टिकल वाली और एक स्क्रॉल दिख रही है हॉरिजॉन्टल वाली। अगर मैं इस स्क्रॉल से इस पॉइंट पे जाकर इस प्रकार क्लिक करता हूँ, देखिए बुक के जो पन्ने होते हैं एक एक करके हम उठा कर रखते हैं, इस प्रकार से यहाँ काम हो रहा है। किससे? साइड बाई साइड से। और अगर वर्टिकल करते हैं तो वर्टिकल में देखिए अब दोनों रूलर मतलब दोनों स्क्रॉल बार आ चुकी है, इसको बड़ा करेंगे तो वो स्क्रॉल बार भी आ जाएगी, ये देखिए, ठीक है। पर अभी हम छोटा कर देते हैं। तो अब देखिए स्क्रॉल बार से क्या हो रहा है, नीचे नीचे की साइड मूव हो रहा है, मतलब एक पेज दूसरे पेज से बदल रहा है नीचे की साइड वर्टिकल मोड में। पर ये था साइड बाय साइड, यानी कि एक जो पेज हम उठाकर रखते हैं दूसरे पेज में उसको बोलते हैं साइड बाय साइड एक प्रकार से, ठीक। ये हो गया पेज मूवमेंट। इसके बाद आप देखिए ध्यान से एक नेक्स्ट जो ग्रुप दिख रहा है जिसका नाम है शो। शो मतलब होता है डिस्प्ले कराना। अब देखिए जो चेक बॉक्स दी है वो कर रहे हैं कि देखिए यहाँ पे अगर हम चेक करते हैं तो देखिए जिस पे चेक है इसका मतलब वो दिख रहा है। तो देखिए यहाँ रूलर दिख रही है, अगर हम इस पर क्लिक करें तो ये रूलर भी दिख रही है, यानी हॉरिजॉन्टल रूलर भी दिख रही और वर्टिकल रूलर भी, दोनों चीज़ें दिख रही है आपको। फिर अगर मैं इसको अनटिक कर देता हूँ तो देखिए यहाँ से ये दोनों गायब हो चुकी है, यहाँ से रूलर गायब हो चुकी है और यहाँ से भी। फिर से ले आते हैं। अच्छा, ग्रिड लाइन का मतलब क्या होता है? ग्रिड लाइन मतलब होता है, आपने ग्राफ वाली काफ़ी देखे होंगे, ठीक है। तो उसमें जो है आप अलाइनमेंट के लिए यहाँ पे आर्क बनाना है, कोई शेप बनाना, उसके लिए उपयोग करते हैं। अगर हमारी ज़रूरत है इसमें ग्रिड लाइन की तो हम ग्रिड लाइन ला सकते हैं, नहीं तो हटा भी सकते हैं। एक होता है नेविगेशन पेन। तो देखिए नेविगेशन पेन आपका होता है जैसे हेडिंग ढूंढना है, पेज ढूंढना है, रिजल्ट ढूंढना है। जैसे देखिए पेज, तो पेज आपको दिख रहा है जैसे टू में जा सकते हैं, वन में जा सकते हैं, थ्री में, इस प्रकार। रिजल्ट में अभी कुछ नहीं है।
हेडिंग में आपको इतनी हेडिंग दिख रही है, जैसे कोर्स में जाना है, डीटीपी में जाना है, प्रोग्रामिंग में जाना है, तो इस प्रकार जैसे हम कहीं लिंक पे क्लिक करके चले जाते हैं ना, उसी प्रकार नेविगेशन पेन जो होता है नेविगेट करने के लिए, यानी कि पेज में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए हम उपयोग करते हैं नेविगेशन पेन का, ठीक है। इस प्रकार पेन मतलब पैनल होता है, ठीक, जो कि लेफ्ट साइड में डिस्प्ले हो रहा है। इसके अलावा इसको मूव भी करा सकते हैं, मूव करा के कहीं और ले जा सकते हैं, ठीक है। रिसाइज यानी छोटा बड़ा कर सकते हैं और चाहे तो क्लोज भी कर सकते हैं। ये चीज़ें भी हमको देखने को मिलती है। चलिए मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। ये हो गया आपका डिस्प्ले कराने वाला काम, यानी कि शो या हाइड कराने वाला काम, ठीक। रूलर हमेशा शो रहती है, अगर नहीं करना तो आप हटा भी सकते हैं, ठीक है, मैं रहने देता हूँ। अब नेक्स्ट जो ग्रुप है वो आपको देखने को मिलता है जूम, और जूम में आपको देखिए पहला बटन है जूम, उसके बाद है हंड्रेड परसेंट, फिर वन पेज, मल्टीपल पेज और पेज की विड्थ। जैसे मैं जूम करता हूँ तो इसका एक डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले होता है जिसका नाम है जूम, और यहाँ आपको दो सौ परसेंट लिखा है, इसको टिक करें, देखिए यहाँ दो सौ परसेंट में डिस्प्ले हो गया। आप यहाँ ध्यान से देखिए इसमें भी प्लस हो रहा है, तो यहीं से आप प्लस कर सकते हैं और यहीं से आप माइनस कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप जल्दी जल्दी। एक और चीज़ मैं बताऊं, जैसे हमने कीबोर्ड आपने देखा, कीबोर्ड में कंट्रोल बटन है, control button C T R L button बोलते हैं, उसको आप दबा कर रखिए, और माउस की scroll bar button, scroll bar मतलब बीच वाला जो गोल बटन होती है, ठीक है, व्हील, उसको आप घुमाइए पीछे की ओर, पीछे की ओर घुमाओगे तो देखिए आपका जो जूम आउट होगा, और आगे की ओर घुमाओगे तो जूम इन होगा। कब? जब कंट्रोल बटन आप दबा कर रखोगे। तो इसकी सहायता से भी आप जूम लेवल घटा सकते हैं और बढ़ा सकते हैं। चलिए यहाँ से आप कोई भी परसेंटेज देखिए पेज की विड्थ के अकॉर्डिंग, तो जितना पेज का विड्थ है उसके अकॉर्डिंग जूम लेवल हो गया। फिर से आप जाकर देखो होल पेज कंप्लीट पेज दिखेगा, देखिए एक पेज पूरा कंप्लीट दिख जा रहा है एक बार में। उसके बाद टेक्स्ट की विड्थ के अनुसार देखिए, टेक्स्ट की विड्थ के अनुसार यहाँ पे जो है आपका क्या दिखेगा, जैसे मान लो ये देखिए, जैसे चलिए फिर से करके देखते हैं टेक्स्ट की विड्थ। अब टेक्स्ट की विड्थ देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक कंप्लीट टेक्स्ट दिख रहा है, तो इसके लिए होता है टेक्स्ट की विड्थ। मैनी पेजेस देखना है तो यहाँ देखिए कितने पेज देखना है आपको, देखिए इतने, ठीक है, और ओके कर दो, तो जितने पेज होंगे कंप्लीट दिख जाएंगे। आप ये देखिए, जैसे अगर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ तो देखिए मैनी पेज देखना था तो आठ पेज दिख रहा है ना वहाँ पे। देखिए यहाँ पे हमने सेलेक्ट करे थे कितने, ये देखिए आठ पेज सेलेक्ट करे तो अच्छा आठ पेज की जगह हम कर देते हैं चार पेज, तो देखिए यहाँ पे आप चार पेज देख रहे हैं। तो हम इसकी सहायता से भी उपयोग कर सकते हैं। अब अपनी इच्छा अनुसार परसेंट भी हम घटा सकते हैं और बढ़ा सकते हैं जूम के लिए, यहाँ से भी घटा सकते थे बढ़ा सकते थे, तो ये आप इसका उपयोग करके देख लीजिए। पेज चाहे कितना भी बड़ा हो कितना ही छोटा हो, हम डायरेक्टली उसको हंड्रेड परसेंट में ला सकते हैं। देखिए हंड्रेड परसेंट लिखा है, देखिए हंड्रेड परसेंट आ गया।
एक बार में एक ही पेज दिखे तो देखिए एक पेज आ गया, एक बार में मल्टीपल पेज दिखे तो मल्टीपल आ गए। अब वो कितने दिख रहा है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। देखिए ये हम छोटा बड़ा कर सकते हैं, ये देखिए। इसके अलावा अच्छा वन पेज में क्या होगा, वन पेज में देखिए स्क्रॉल बार जो है हम एक एक करके एक ही देख सकते हैं, जबकि देखिए लेफ्ट साइड की जगह भी खाली है और राइट साइड की जगह भी खाली है, पर इसका प्रयोग हम मल्टीपल में करते हैं तो देखिए लेफ्ट और राइट साइड में जगह फिल हो चुकी है। ठीक, इसी के बाद पेज की विड्थ के अकॉर्डिंग हम जो है पेज को डिस्प्ले कर सकते हैं। देखिए, ठीक है, तो ये आप समझ गए होंगे जूम के ऑप्शन जो है। अब नेक्स्ट जो है ग्रुप हमारा विंडो है, तो विंडो में हमको देखिए सबसे पहला जो विंडो दिख रही है न्यू विंडो। अब हम इस डॉक्यूमेंट को सेव कर देते हैं। ये देखिए मैंने सेव कर दिया एस एस डब्ल्यू एजुकेशन के नाम से, देखिए सेव हो गई। इसको सेव एज करते हैं, सेव एज क्यों करते हैं, दूसरे नाम से, ठीक, S S W D O C कर देते हैं। ठीक, इस प्रकार से हम ये देखिए S S W D O C कर दिए। अब मान लो हम इसकी न्यू विंडो बनाकर काम करना चाहते हैं। न्यू विंडो मतलब जैसे ये मेन विंडो है, इसकी सब एक चाइल्ड विंडो खुल जाएगी। चाइल्ड विंडो से मतलब देखिए जैसे हम क्लिक करेंगे सेकंड विंडो, तो देखिए यहाँ पे S S W D O C था, उसकी सेकंड विंडो खुल चुकी है। और फर्स्ट विंडो कहाँ है, ये है। देखिए S S W D O C one first window और सेकंड विंडो ये खुल चुकी है। ठीक है, तो व्यू में जाकर देखोगे तो नेक्स्ट ऑप्शन है, देखिए न्यू विंडो से तो न्यू विंडो बन गई, और अरेंज ऑल करोगे तो अरेंज ऑल से सभी विंडो जो है, जो MS WORD की, देखिए यहाँ पे आपकी डिस्प्ले हो चुकी है, एक तो ऊपर और एक तो नीचे। इसका मतलब है हॉरिजॉन्टल में, हॉरिजॉन्टल का मतलब होता है लेफ्ट से राइट। ठीक है, अब हम इसको चाहते हैं कि एक लेफ्ट साइड शो हो और एक राइट साइड शो हो, यानी कि लेफ्ट और राइट, यानी कि वर्टिकल मोड में शो हो, तो साइड बाई साइड होता है। देखिए यहाँ पे लिखा है व्यू साइड बाय साइड। इस प्रकार अगर हम साइड बाय साइड उपयोग करते हैं तो देखिए स्क्रॉल करने में दोनों स्क्रॉल हो रही, चाहे तो मैं यहाँ स्क्रॉल भी रख रहा हूँ तो भी देखिए दोनों स्क्रॉल हो रही, अगर मैं यहाँ स्क्रॉल रख रहा हूँ तो यहाँ से भी दोनों स्क्रॉल हो रही। पर मैं चाहता हूँ कि अगर मैं यहाँ स्क्रॉल करूँ तो ये वाली स्क्रॉल ना हो, या फिर यहाँ स्क्रॉल करूँ तो ये वाली स्क्रॉल ना हो। तो इसके लिए होता है देखिए वही विंडो ग्रुप में जाना है, और विंडो ग्रुप में जाने के बाद जो देखिए सिंक्रोनस स्क्रॉलिंग लिखा है, इसको मैं क्लिक कर दूँगा ऐसे। ठीक, तो अनसेलेक्ट हो गया। अब देखिए यहाँ मैं कर्सर रखूँगा तो देखिए ये स्थायी है, और अगर मैं यहाँ कर्सर रखूँ तो ये स्थायी है। तो आप इसका प्रयोग इस प्रकार कर सकते हैं। चलिए मैं उसको टिक कर देता हूँ फिर से। ये देखिए अब मान लो मैं इस विंडो को छोटा कर देता हूँ और इस विंडो को जो है थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, पर जो है यहाँ पे आप देखेंगे तो विंडो में जाकर अच्छा यहाँ पे हमको देखने को क्या मिल रहा है, देखिए ये विंडोज में एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, देखिए सिंक्रोनस के नीचे रीसेट, रीसेट विंडो पोजीशन। जैसे मैं रीसेट करूँगा देखिए फिर से विंडो अपनी पोजीशन में आ चुकी है। ठीक है, इसको अगर छोटा कर देते हैं और मैं जाता हूँ विंडो में और फिर से करता हूँ रीसेट, तो देखिए फिर से रीसेट हो गए, यानी कि विंडो की पोजीशन फिर से रीसेट हो चुकी है। चलिए अब एक चीज़ और है, इसको मैं बंद कर देता हूँ। बंद क्यों करते हैं, क्योंकि अभी हम इसमें काम नहीं करते हैं। इसको बड़ा कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ आपको ऑप्शन दिख रहा है ये तीनों ऑप्शन तो बन गए व्यू साइड बाय साइड, ये तीनों। एक ऑप्शन दिख रहा है स्प्लिट। अब आपका डॉक्यूमेंट का नाम है S S W D O C, आप चाहते हो ये पेज आपका ऊपर दिखे, मतलब ये वाला पैराग्राफ, और इसी में जो है नीचे साइड हमको इसमें कुछ ऐड करना है परंतु देख कर टाइप करना है। तो इस विंडो को दो भागों में बांट सकते हैं स्प्लिट विंडो की सहायता से। देखिए ऊपर वाला भाग को हम इस प्रकार स्क्रॉल करके देख सकते हैं और यहाँ नीचे हम उसी में काम भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ मान लो मैं एस एस डब्ल्यू एजुकेशन लिखता हूँ, ठीक है, और इसमें अगर मैं फॉर्मेटिंग करता हूँ, देखिए मैं बोल्ड कर देता हूँ, इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ, ये बोल्ड कर दिए, कलर कर दिए, इस प्रकार हमने हेडिंग बदल दी। अब देखिए ये विंडो कोई अलग नहीं है, ये इसी विंडो को मतलब इसी डॉक्यूमेंट को दो भागों में बांट दी गई है, पर आप नीचे स्क्रॉल करके देखोगे इस प्रकार से, ठीक है, तो ये जो है इसमें भी वो चीज़ है। चलिए मैं इसको हटाकर बताता हूँ। देखिए यहाँ पे स्प्लिट की जगह रिमूव स्प्लिट आया है। जब आप रिमूव स्प्लिट करोगे तो ये जो है देखिए वही विंडो है, परंतु आप जो है उसमें चेंजेस करके देखना चाह रहे थे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आई स्प्लिट विंडो, यानी कि देखिए यहाँ मान लो मैं यहाँ से अगर स्प्लिट करता हूँ तो देखिए यहाँ देखिए इसमें भी वही ऑप्शन दिख रहा है और इसमें वही, तो आप इसमें चेंजेस कर सकते हो और बाद में सेव भी कर सकते हो इसको और स्प्लिट को रिमूव भी कर सकते हो। चलिए मैं स्प्लिट को रिमूव कर देता हूँ। तो ये समझ में आया आपको। अब आपके पास में देखिए जो विंडो है, देखिए अभी एक ही खुली है। अगर मैं यहाँ पे फिर से जाकर न्यू विंडो कर देता हूँ, ठीक है, और व्यू में चलते हैं, देखिए स्विच विंडो के कारण यहाँ पे देखिए दो विंडो आ गई है। तो आप डायरेक्टली यहीं से विंडो वन में विंडो टू इस प्रकार से आप स्विच कर सकते हैं। आपके पास चाहे तो दस विंडो भी हो सकती है, दस की लिस्ट यहाँ आ जाएगी, तो आप उसका प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्या विंडो से रिलेटेड सारे ऑप्शन। आई होप आपको ये सभी ग्रुप समझ में आ गए होंगे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं View Tab के अंतर्गत ही सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है जिसका नाम है मैक्रो। मैक्रो ग्रुप के अंतर्गत ये देखने को मिलता है। इसकी शॉर्टकट की आप देख लीजिए अल्टर प्लस एफ एट। अब इसका मीनिंग क्या होता है, मैक्रो का मतलब क्या होता है? मैक्रो मतलब होता है एक प्रकार की रिकॉर्डिंग। इसका मतलब है जैसे आप कोई काम बार बार करना चाहते हैं, ठीक है, जैसे कोई मैटर है आप बार बार लिखना चाहते हैं, या फिर आप कोई टेबल है जिसको टेक्स्ट में कन्वर्ट करना चाहते हैं, या फिर टेक्स्ट को टेबल में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो ये काम आपका कभी भी बार बार हो सकता है। कहीं भी मतलब कोई डॉक्यूमेंट आप तैयार कर रहे हो, आपने धोखे से मैटर टाइप कर दिया, मान लो आपने यहाँ पे, जैसे मैं यहाँ पे देता हूँ, ये देखिए आपको यहाँ पे सीरियल नंबर, ठीक है, नेम, एड्रेस, इस प्रकार से ये आपने मैटर टाइप कर दिए और यहाँ पे वन नेम लिख दिया आपने, देखिए ऐसा लिख दिया आपने, पर आपको ऐसा नहीं लिखना था, आपको बनाना था टेबल, टेबल बनाना था, पर हो गई गलती अब, ठीक है। तो आप चाहते हो आपको मेनू बार में ना जाना पड़े या टैब में ना जाना पड़े, डायरेक्टली आप इसको सेलेक्ट करें, इसको इस प्रकार सेलेक्ट करें और डायरेक्टली शॉर्टकट दबाकर आप जो है इसको टेबल बना सकते हैं। ठीक है, तो ये काम आपका बार बार होना है। कभी कभी आपका टेबल बना होता है, आप टेबल को टेक्स्ट में बदलना चाहते हैं तो वो काम भी आपका बार बार होगा। तो जब भी कोई काम को बार बार करना होता है MS WORD में तो उसके लिए हम उपयोग करते हैं मैक्रो। और मैक्रो एक प्रकार की रिकॉर्डिंग होती है, यानी कि जो काम हम कर रहे हैं उसको हम रिकॉर्ड करके रख लेंगे कोई शॉर्टकट के माध्यम से और उसको हम शॉर्टकट से बाद में प्ले कर सकते हैं। तो चलिए हम करके देखते हैं एक एक करके। तो पहली चीज़ तो आपको टाइप करके रखना है इस प्रकार से, और टाइप करके आप रख लोगे तो आपने टाइप कैसे करे हो, टैब से देखिए टैब मार के यहाँ लिखे हो कीबोर्ड से, या फिर स्पेस देकर लिखे हो, या फिर कॉमा लगा के लिखे हो। तो मैंने अभी टैब दिया हूँ, है ना, टैब यहाँ पे क्लिक किया हूँ। तो आप चलोगे मैक्रो में, View Tab के अंतर्गत ही मैक्रो ग्रुप है और मैक्रो में चलोगे, देखिए तीन ऑप्शन है। तीन ऑप्शन में पहला ऑप्शन है व्यू मैक्रो, यानी कि जब भी कोई मैक्रो बन जाता है तो आप देख सकते हो, पर हमने अभी मैक्रो नहीं बनाए हैं। दूसरा दिख रहा है रिकॉर्ड मैक्रो, यानी कि जब आपको नया मैक्रो बनाना तो आप रिकॉर्डिंग करते हो, तो हमको बनाना नया मैक्रो तो हम करेंगे रिकॉर्डिंग। जैसे हम रिकॉर्ड करते हैं तो रिकॉर्ड करने के दौरान हमको मैक्रो रिकॉर्ड मैक्रो का एक डायलॉग बॉक्स आया है जिसमें मैक्रो लिखा है वन। तो हम मैक्रो वन को ऐसा नहीं कर सकते, आ, ऐसा मैक्रो लिख दे और टेक्स्ट टू टेबल, ये देखिए टेक्स्ट टू टेबल इसका नाम हम लिख देते हैं। अब हमको बटन के थ्रू बनाना है तो बटन के थ्रू में हमको क्लिक करना पड़ेगा। यदि हम कीबोर्ड के थ्रू बनाते हैं तो हमको शॉर्टकट से प्ले करना पड़ेगा, तो हम कीबोर्ड के थ्रू बनाते हैं। जैसे हम कीबोर्ड पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने देखिए कस्टमाइज कीबोर्ड के नाम से एक डायलॉग बॉक्स फिर से आ गया है, जहाँ पे अभी देखिए करंट की कुछ भी नहीं है, तो हमको बोल रहा है प्रेस न्यू शॉर्टकट की करें। अब आपको कंट्रोल दबाना है और साथ में वन इस प्रकार प्रेस करना है। अब वन प्रेस करोगे या फिर आप जो, चलिए मैं यहाँ पे वन की जगह कंट्रोल के साथ फाइव प्रेस कर देता हूँ। चलिए इसको मैं हटा देता हूँ। कंट्रोल के साथ फाइव मैंने प्रेस करा। जब ये कंट्रोल के साथ फाइव प्रेस हुआ है तो असाइन कर लेते। असाइन कर लिए। असाइन करने के बाद हम इसको कर देते हैं क्लोज। ठीक है, अब देखिए आप माउस के पॉइंटर में देखिए, माउस के पॉइंटर में आपको एक रिकॉर्डिंग का जो आइकॉन दिख रहा होगा, इस रिकॉर्डिंग के आइकॉन से मतलब है कि अभी मैक्रो आपका रिकॉर्ड हो रहा है। अब हम इस मैटर को हमने सेलेक्ट कर लिए जो भी हमने टाइप करे थे। हमको चलना है इंसर्ट में और जो काम हमको करना है वो काम हम कर लेते हैं। कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल, देखिए कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल। अब बोल रहा है तीन कॉलम आना चाहिए, तीन रो आना चाहिए, सही बात है, एक दो तीन और एक दो तीन, ठीक है। और यहाँ हम फिक्स्ड साइज सारी चीज़ वैसे रहने देते। अब हमने किस प्रकार टाइप करे, टैब दिए थे, कॉमा दिए थे, अदर या पैराग्राफ, तो हमने टैब दिए थे। टैब को आप सेलेक्ट करो और ओके कर दो। ये देखिए आपका टेबल बन चुका है। अब टेबल बन गया यानी कि हमारा काम हो चुका है। तो हमारा काम हो चुका है इसका मतलब है, चलिए हम इसकी फॉर्मेटिंग भी कर लेते हैं। ये देखिए ये हमने फॉर्मेटिंग करे, बार बार यही फॉर्मेटिंग आएगी, ऐसा हम समझ सकते हैं। और अब हम व्यू में चलते हैं और यहाँ जाकर देखिए, अब कुछ समय आपको रुकना है तो पॉज कर सकते हैं, पॉज रिकॉर्डिंग, नहीं तो आपको परमानेंट रोकना है तो स्टॉप रिकॉर्डिंग। ये देखिए मैंने स्टॉप कर दिया।
अब इसी टेबल को मैं चाहता हूँ टेक्स्ट में कन्वर्ट करें, तो इसके लिए भी मैं एक मैक्रो बना देता हूँ। तो अभी टेबल बना है, हम टेबल को ऐसे सेलेक्ट कर लेते हैं और हम फिर से कहाँ जाते हैं, व्यू टैब में ही, और मैक्रो ग्रुप के अंतर्गत मैक्रो में जाते हैं और अब फिर से एक नया मैक्रो रिकॉर्ड करते हैं। चलिए रिकॉर्ड मैक्रो में गए और अब इस मैक्रो का नाम रख देते हैं मैक्रो टेबल टू टेक्स्ट, इस प्रकार हम नाम रख देते हैं और इसका हम कीबोर्ड से शॉर्टकट के रूप में तब बनाएंगे। जैसे हम चलते हैं तो यहाँ हम रख देते हैं कंट्रोल सिक्स। देखिए कंट्रोल फाइव से हो रहा था टेक्स्ट से टेबल और कंट्रोल सिक्स से होगा टेबल टू टेक्स्ट। इसको भी क्या करें, असाइन, और असाइन करने के बाद क्लोज। तो ये काम हो गया। अब हमको लेआउट में चलना है। देखिए लेआउट टैब दिख रहा है, जिसका जो टेबल होता है ना, टेबल का लेआउट टैब होता है, और इसी में लिखा आ रहा है कन्वर्ट टू टेक्स्ट। जैसे हम कन्वर्ट टू टेक्स्ट करेंगे तो देखिए यहाँ आ रहा है सेपरेट टेक्स्ट विथ। आप किस प्रकार सेपरेट करोगे, आप पैराग्राफ में करोगे, टैब में करोगे, कॉमा में करोगे, अदर में। तो हम टैब में ही कर लेते हैं और ओके कर देते हैं। देखिए इस प्रकार आ गया। अभी हमारा काम हो चुका है, हो चुका है इसका मतलब हम व्यू में चलें और व्यू में चलने के बाद हम जो है स्टॉप कर देते हैं, या तो रोकना तो थोड़ी देर के लिए पॉज, नहीं तो आप स्टॉप कर दें। अब देखिए दो मैक्रो हमने बनाए हैं। व्यू करें तो व्यू में देखिए एक दिख रहा है टेक्स्ट टू टेबल और एक दिख रहा है टेबल टू टेक्स्ट। चाहे तो आप यहीं पे जाकर इसको रन कर सकते हैं, एडिट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, सब ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे व्यू में। चलिए हम फिर से एक नई जगह में जो है कंटेंट को टाइप करते हैं। जैसे यहाँ चलते हैं हम, यहाँ आईडी टाइप कर देते हैं, टैब दबाते हैं। टैब दबाने के बाद हम टाइप करते हैं क्या, स्टूडेंट, स्टूडेंट नेम, ठीक है। और यहाँ टाइप करते हैं हम क्या, चलिए स्टूडेंट नेम में हम अंडर स्कोर इस प्रकार दे देते हैं। उस प्रकार हम जो है फिर टैब देते हैं। स्टूडेंट नेम के बाद हम दे देते हैं इसके आ, इसकी एज they देते हैं और उसके बाद इसका कोर्स दे देते हैं। फिर एंटर करते हैं, आईडी में ग्यारह सौ एक दे देते हैं और यहाँ दे देते हैं हम, देखिए ये देखिए हमने मनीष कुमार दे दिए, एज they देते हैं इसकी ट्वेंटी वन और कोर्स दे देते हैं इसका बी सी ए। फिर हम देखिए ग्यारह सौ दो करते हैं और यहाँ हम कर देते हैं इस प्रकार से हम, और इसका भी एज they देते हैं ट्वेंटी टू और इसको दे देते हैं बी एस सी, ठीक है। एक और हम टाइप करते हैं, इसको ट्वेंटी थ्री दे देते हैं और इसको बी सी ए। देखिए हमने चार कॉलम लिए अभी और यहाँ पे हमने लिए क्या, चार रो। अगर मान लो इसको हम सेलेक्ट करते हैं, सेलेक्ट कर लिए और हम कंट्रोल के साथ फाइव दबाते हैं। कंट्रोल के साथ फाइव से मतलब टे, टेक्स्ट से टेबल। जैसे हम कंट्रोल के साथ फाइव दबाते हैं तो देखिए यहाँ पे आपके सामने जो है क्या बन गया है, टेबल। पर थोड़ा सा दिक्कत हुई है, मतलब ये जो है तीन कॉलम वाला था, ठीक है, तीन कॉलम वाला था, इसलिए यहाँ पे क्या हुआ है, चलिए इसको मैं पहले क्या करता हूँ, कंट्रोल सिक्स दबा देते हैं। कंट्रोल सिक्स दबाते हैं और ये जो कोर्स वाला है इसको हटा देते हैं, ठीक है, इस प्रकार से इसको हटा देते हैं और हम जो है डायरेक्टली बनाकर देखेंगे। ये देखिए तीन है। अब ये तीन, तीन को हम जो है इस प्रकार क्या कर लेते हैं, ये स्पेस को आप हटा दीजिए, जो भी अनावश्यक स्पेस रहते हैं उनको आप हटा दोगे तो टेबल आपका सही बनेगा, ठीक है। ये देखिए, ठीक, मैंने हटा दिया। अब इसको आप सेलेक्ट करते हो, अब ये सेलेक्ट करें तो सेलेक्ट करने के बाद आप कंट्रोल के साथ फाइव दबाइए तो आपका टेबल एज it is बन जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने मैक्रो बनाकर रखे हो। और कंट्रोल के साथ सिक्स दबाते हो तो देखिए कंट्रोल के साथ सिक्स है, टेक्स्ट टेबल से टेक्स्ट बन जा रहा है, और टेक्स्ट से टेबल बनाना कंट्रोल के साथ फाइव से। देखिए ये देखिए, मतलब एक क्लिक से आप जो है टेबल से टेक्स्ट और टेक्स्ट से टेबल बना सकते हैं। किसकी सहायता से? मैक्रो की सहायता से, ठीक है। तो आप मैक्रो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, आपको जैसा भी काम चाहिए उसको बार-बार अगर करना है तो आप उसकी रिकॉर्डिंग कर सकते हो। जैसे मान लो एक और चीज़ मैं बताता हूँ, अगर मैक्रो आपको, जैसे देखिए यहाँ अगर हमको कोई चीज़ बार-बार लिखना है तो चलिए मैं इसको रिकॉर्डिंग शुरू कर देता हूँ। रिकॉर्डिंग कंट्रोल के साथ सिक्स सेवन से कर देते हैं, कंट्रोल के साथ सेवन से हम रिकॉर्डिंग कर देते हैं। और यहाँ हम लिखते हैं देखिए एस एस डब्ल्यू एजुकेशन, इस प्रकार से वही मैटर लिख देते हैं। इसके अंदर कोर्सेज़ क्या क्या है, इसके अंदर हम जो है डी सी ए के कोर्सेज़ देखने को मिलते हैं, P G D C A, B C A और अन्य जो कंप्यूटर के कोर्सेज़ देखने को मिलते हैं। तो ये चीज़ें हमको बार-बार करना है तो हम जो है इसको टाइप कर लिए और टाइप करने के बाद इसको हम स्टॉप कर देते हैं। अब आप देखिए कंट्रोल के साथ सेवन से करे थे, मान लो वो चीज़ हमको बार-बार यहाँ चाहिए तो कंट्रोल के साथ सेवन दबाए, देखिए वो चीज़ बार-बार आ जा रही है। तो हमको कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। पर एक एक और चीज़ ध्यान रखिए, जब हम कॉपी पेस्ट करते हैं तो जब तक कंप्यूटर ऑन रहता तभी तक काम करती है, नहीं तो वो बार-बार काम नहीं करती, क्लिपबोर्ड से डाटा हट जाता है। तो ये कॉपी पेस्ट से ज़्यादा बेस्ट है, ठीक है। आई होप आपको मैक्रो समझ में आया होगा। आप किसी भी प्रकार का काम हो बार-बार अगर करना है तो आप उसको रिकॉर्ड करके रखिए शॉर्टकट के थ्रू, ठीक है, और आप उसको उपयोग कर सकते हैं। जैसे यहाँ गए तो यहाँ से वो उपयोग कर सकते हैं। अब इस मैक्रो की ज़रूरत नहीं है तो इसको आप जो है यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। इसकी भी मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने अभी आपको सिखा दिया तो मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है, इसको मैं डिलीट कर। अब मैक्रो नहीं है, अब आप कंट्रोल के साथ फाइव भी दबाओगे तो कोई काम नहीं होने वाला है। क्यों? क्योंकि अभी जो है आपका काम एंड हो चुका है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं प्रॉपर्टीज़। व्यू मतलब होता है दिखाना, यानी कि इस document S S W D O C one जो है इसकी क्या करना है, एक प्रॉपर्टीज़ होती है। प्रॉपर्टीज़ मतलब जो भी चीज़ें आप देखते हैं, जैसे फाइल मेनू में जाकर इन्फो में देखते हैं तो देखिए आपको इस प्रकार का डायलॉग बॉक्स देखने को मिलता है। तो इसकी प्रॉपर्टीज़ यहाँ देख रहे हैं, देखिए साइज़ कितना होता है, वर्ड कितने हैं, टोटल एडिटिंग टाइम बारह मिनट है, ठीक है। इसके अलावा आप देखिए ऑथर का नाम है, ठीक है, मॉडिफाइड किसके द्वारा किया गया है, सारी चीज़ें यहाँ पे दिख रही है। एक और चीज़ देखिए यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं आप, ठीक है, शेयर कर सकते हैं, पाथ को कॉपी कर सकते हैं, ओपन फाइल लोकेशन, ठीक, इसकी लोकेशन कहाँ सेव है ये देख सकते हैं। दूसरी चीज़ प्रोटेक्ट, देखिए प्रोटेक्ट में मैंने जो है रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग बता दिया था आपको। रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग मतलब आप पासवर्ड डालकर इसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं, चाहे तो आप पासवर्ड के थ्रू एनक्रिप्ट कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा एक्सेस को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो। तो ये सारे ऑप्शन आपके डॉक्यूमेंट को प्रोटेक्ट रखने के लिए होते हैं। आप किसी का भी उपयोग करके पासवर्ड डाल सकते हो, ठीक है।
इंस्पेक्ट, इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट यानी कि चेक करना, देखिए इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट, चेक एक्सेसिबिलिटी, ये सब रिव्यू के ऑप्शन थे, हमने देख लिए। मैनेज डॉक्यूमेंट, रिकवर अनसेव्ड यानी कि कितनी देर में ऑटो रिकवरी होगी, ये चीज़ें हमको देखने को मिलती है। ये सब आपको इन्फॉर्मेशन में देखने को मिलता है। I hope आपको View Tab यहाँ पर समझ में आया होगा, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो इस हिसाब से हमारे सारे टैब कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम बेसिक रूप से यहाँ फाइल के अंतर्गत कुछ बेसिक चीज़ें ये देख लेंगे और हमारा complete MS Word 2019 cover हो जाएगा। तो आप जो है यहाँ पे इसको कंप्लीट सीख सकते हैं। इसके बाद MS Word आपने पढ़ ली 2019, अब MS Word 2021 पढ़ना है आपको, ठीक है। कुछ ही दिनों में मैं उसके लेक्चर को लेकर आऊँगा, पर इसके बाद मैं आपको M S Excel, M S Excel 2019 पढ़ाऊँगा, एम एस एक्सेल 2019 पढ़ाऊँगा यहाँ पे। फिर पावर पॉइंट पढ़ोगे आप, पावर पॉइंट के बाद जो है अन्य कोई चीज़ें उससे रिलेटेड MS Office 2019 उसमें अगर होगी तो उसको भी पढ़ लेंगे, ठीक है। तो आपके ऑफिस हो या फिर ऑफिस से रिलेटेड हो काम हो या फिर कोई आपको एग्ज़ाम देना हो, तो उन सभी चीज़ों के लिए जो ट्यूटोरियल है वो आपको काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट जो है फाइल मेनू में हम कुछ चीज़ पढ़ेंगे। तो तब तक के लिए जय हिंद।